लक्ष्य को याद करो कि तुम्हें क्या पाना है, अभी तो स्टार्टिंग है, अभी तो बहुत दूर जाना है। तो welcome to Edubin. तो आज की जो वीडियो है ये होने वाली है जो एग्ज़ाम, Board Exam देने वाले हैं बच्चे 10th के और 12th के, ठीक है। तो हम इसमें कुछ स्ट्रेटजी यूज़ करेंगे, प्रिपरेशन कैसे की जाए, ठीक है। तो इसके लिए यह कह सकते हैं इसको प्रिपरेशन स्ट्रेटजी है। तो हम आते हैं अपनी स्क्रीन में, देखिए <clears throat> Board Exam, पहले तो एग्ज़ाम, एग्ज़ाम नाम से ही जो है पहले डर बढ़ जाता है, ऊपर से Board Exam यानी पेपर बाहर से आएगा, ठीक है, चेकिंग बाहर होगी, हार्ड चेकिंग होगी या इजी चेकिंग होगी, किस टाइप की होगी, जो चेकिंग करेगा वो टीचर को हम नहीं जानते हैं, ठीक है। तो ये एक डर हर स्टूडेंट के मन में बैठा रहता है, ज़्यादातर 10th वाले, क्योंकि 12th वाले तो एक बार झेल चुके हैं, ठीक है, वो ये पेन एक बार ले चुके हैं। तो ये स्ट्रेटजी हम बनाने की क्या स्ट्रेटजी की जाए, क्योंकि हम पढ़ते ही जाएंगे वो भी सही तरीका नहीं है। तो पहले तो हमें क्या-क्या बातों का ध्यान रखना है उसको हम पहले देख लेते हैं। तो कुछ 5 पॉइंट मैंने ले रखे हैं। तो पहला पॉइंट, मेन पॉइंट, पहला पॉइंट है हमारा टेक केयर ऑफ हेल्थ। तो हमें पहले अपने हेल्थ का ध्यान देना है, ठीक है। कहा भी जाता है कि brilliant mind is kept in a healthy body, यानी जो तेज दिमाग यानी तंदुरुस्त दिमाग कहाँ रहेगा अगर आपकी बॉडी हेल्दी है। अगर आप ही बीमार हो, ठीक है, बुखार आ गया, आपको कोल्ड हो गया, तो कैसे study करोगे, तो आपकी study सारी बेकार हो जाएंगी। तो पहले तो आपको हेल्दी रहना है, उसके लिए आपको प्रॉपर डाइट लेनी है। अब डाइट क्या लेनी है, डाइट ऐसी लेनी है कि आपको एक तो बैलेंस डाइट लेनी है, ठीक है, उसमें आपको फ्रूट ज़्यादा लेने हैं, ठीक, आपको लिक्विड ज़्यादा लेना है, यानी जूस हो गया, और पानी बार बार लेना है आपको। और दूसरा, जैसे जब आपको 4 रोटी की भूख है तो 3 रोटी कीजिए, और चावल का इस्तेमाल कम कीजिए, स्पेशली शाम को, क्योंकि चावल खाएंगे तो नींद आती है और पेट एकदम ज़्यादा भरा होगा तब भी आप जो है कंफर्ट नहीं होंगे, ठीक है। तो थोड़ा जगह बचा के रखिए और बाकी और चीज़ ले सकते हैं आप, ठीक है, फ्रूट हो सकते हैं, कुछ और भी नमकीन वगैरह ये चीज़ें आप ले सकते हैं, बिस्किट ले सकते हैं, बीच में कभी-कभी चाय ले सकते हैं, कॉफ़ी ले सकते हैं, ज़्यादा नहीं, क्योंकि वो भी जो है नशा हो जाता है वो भी, ठीक है, तो वो भी नहीं लेना आपको ज़्यादा, तो जूस ले सकते हैं आप, ठीक है। तो आपको हेल्थ का विशेष ध्यान देना है। दूसरा, प्रेशर बहुत होता है, प्रेशर नहीं लेना है, ठीक है। उसके लिए क्या करना है आपको, ओनली 10 मिनट, डेली 10 मिनट आपको मेडिटेशन करना है, ठीक है। मेडिटेशन मतलब कि आपको आसन की इस अवस्था में बैठ जाना है, ठीक है, ऐसे हाथों को लेकर के, और 10 मिनट तक एकदम शांत होकर के कहीं ध्यान नहीं लगाना, सीधा एकदम अपने मन में आंखें बंद करके खो जाना है। और सुबह के टाइम जब एकदम शांति होती है, तो इससे क्या होगा, अगर आपने 10 मिनट डेली किया तो ये आपको पावर देगा, पूरे दिन की पावर देगा आपको। एक करके देखिएगा तो आपको बेनिफिट मिलेगा इसका, ठीक है। तो पहला तो ये हो गया हमारा टेक केयर ऑफ हेल्थ। तो पहले में हमने ले लिया है टेक केयर ऑफ हेल्थ, तो हमें हेल्थ का विशेष ध्यान देना है।
नेक्स्ट है हमारा stay calm cool and focused, यानी अगर हम कूल नहीं रहेंगे, यानी प्रेशराइज रहेंगे, ठीक है, तो अपने जो काम में, अपनी study में फोकस कैसे देंगे? तो क्या पढ़ना है क्या नहीं पढ़ना है वो तो दूर की बात है, ठीक है। तो प्रेशर नहीं लेना एक तो नंबर वन। दूसरा, हमें कूल रहना है, ठीक हो गया। और नींद भी लेनी है आपको। नींद ऐसा नहीं कि आठ दस घंटे लेना, नहीं, आपको चार से पाँच घंटे तो नींद लेनी लेनी है, क्योंकि अगर नींद नहीं लेंगे तो आपकी आंखें झुकी रहेंगी, बार बार बंद होंगी। दूसरा क्या है, आपका बॉडी जो थकी रहेगी, तो जो पढ़ोगे आप, पढ़ते रहोगे, आप पढ़ रहे हो, आप अपना एफर्ट लगा रहे हो, लेकिन वो माइंड में जाएगा ही नहीं, तो क्या फ़ायदा, ठीक है। तो प्रेशर रिलीज़ करना है तो चार से पाँच घंटे की नींद लेनी है, ठीक हो गया। दूसरा ये हो गया सेकंड पॉइंट। थर्ड पॉइंट है पॉजिटिव रिलेशन, मतलब कि कि आपको पॉजिटिव सोचना है, ऑप्टिमिस्ट रहना है, ठीक हो गया। ऐसा नहीं सोचना है कि अगर मेरे नंबर कम आएंगे तो मेरे को पीसीएम नहीं मिलेगी, पीसीबी नहीं मिलेगा ना, तो ये तो 10th के बाद का हो गया। 12th के बाद मुझे जो है, मुझे कोई कोर्स करना है, मुझे जेई में एडमिशन लेना है, तो उसका परसेंटेज मैटर कर जाए ना, तो ऐसा टेंशन मत लीजिए। आप अपना प्रॉपर ध्यान दीजिए, अपने हेल्थ का ध्यान दीजिए, पढ़ाई का शेड्यूल बनाइए, ठीक है, तो उसके हिसाब से आप study कीजिए, तो आप पॉजिटिव सोचिए, ठीक हो गया। उसके बाद आता है सीक सपोर्ट, सॉरी, ठीक है, उसके बाद आता है सीक सपोर्ट, मतलब कि अगर आपको कभी भी कोई प्रॉब्लम होती है तो आप सपोर्ट लेने से मत कतराइए। अब किसी टीचर से आपको फ़ोन करना पड़े, ठीक है, उनके घर जाना पड़े या फ्रेंड से बात करनी पड़े, मान लो किसी क्वेश्चन में फंस गए हैं आप, कोई चैप्टर समझ में नहीं आ रहा, तो उसमें मत घबराइए। कोई अगर फैमिली का कोई हेल्प चाहिए तो उनसे बोलिए, कुछ बुक्स चाहिए, कुछ सैम्पल पेपर चाहिए तो उनसे कहिए, और जो कर सकता है उससे कहिए, ठीक है। तो इसलिए क्योंकि आपकी लाइफ का सवाल है, इसलिए सपोर्ट जहाँ से मिल रहा है वहाँ से लीजिए, इसमें कतराइए मत, ठीक है। ये हो गया हमारा पॉइंट नंबर फोर। फिफ्थ है हमारा स्टे बैलेंस्ड। स्टे बैलेंस मतलब क्या हुआ? स्टे बैलेंस मतलब कि आपको बैलेंस रहना है, स्टे मतलब काम रहना है, और ऐसा नहीं है कि आपने बारह घंटे स्टार्ट कर ली study और ख़त्म कर दिया, ठीक है। आज हमने टारगेट रखा कि बारह घंटे पढ़ना है, पढ़ो, लेकिन बीच में छोटा छोटा ब्रेक लो। जैसे आपने दो घंटा पढ़ा, ठीक है, तो पाँच मिनट का दस मिनट का छोटा ब्रेक लो, उसमें आप बाहर जाओ, एक राउंड मार के आ जाओ, ठीक है, आंखों में पानी मारो, ठीक हो गया। आप म्यूज़िक सुनते हो, पाँच दस मिनट म्यूज़िक सुन लो, डांस करते हो, पाँच दस मिनट डांस कर लो। इससे क्या होगा, आपका माइंड जो है डाइवर्ट होगा, किससे? प्रेशर से, तो प्रेशराइज नहीं होंगे आप, तो इसका ध्यान रखो। खेलते हो आप, गेम खेलते हो तो दस मिनट आधा घंटा खेल सकते हो, ज़्यादा नहीं। कोई ऐसा ना हो कि आप स्टॉप के चक्कर में फुल स्टॉप लग जाए आपका, ठीक है।
तो आपको अपने को बैलेंस भी रखना है ताकि प्रेशर ना रहे, क्योंकि Board Exam में क्या है ना, मेन प्रेशर का होता है। जैसे ही आप एग्ज़ाम में बैठोगे ना तो वहाँ पे भी आपको प्रेशर ऐसा होगा कि आपको सुबह जैसे एग्ज़ाम के लिए जाओगे भूख नहीं लगेगी, कुछ खाओगे तो मतलब बेचैनी जैसी होगी, भारीपन जैसा। लेकिन एग्ज़ाम में जाओगे पेपर ईजी आएगा, पेपर बोर्ड का ईजी आता है। ये सोचो कि अगर आपने पढ़ा है, study की है, तैयारी की है, तो पेपर ईजी आएगा, ठीक है। तो आप वहाँ बैठोगे, पेपर जब दे के आओगे तो एकदम रिलैक्स फील करोगे। तो इट मीन्स क्या है कि आपने पढ़ा है, study की है, लेकिन प्रेशर क्या है, एक प्रेशर है, छिपा हुआ प्रेशर बोलते हैं इसे, जो एग्ज़ाम के नाम से जो है डेवलप हो जाता है, ठीक है। स्लीपर सेल कह लीजिए कि सोए हैं लेकिन एग्ज़ाम का नाम सुनते ही एक्टिव हो जाते हैं। तो इसका ध्यान दीजिए। Exam are the part of the learning process, your effort and dedication matter. आपने क्या एफर्ट लगाया है, क्या डेडिकेशन दिखाया है, ये मैटर करता है। तो stay focus, stay calm, stay healthy, तब आप अपना जो है अच्छा एग्ज़ाम दे पाएंगे, अच्छा रिजल्ट आएगा। तो हमारे इस वीडियो से आपको एक motivation लेके जाना चाहिए कि हमें अपने study में ध्यान देना है, लेकिन एक proper time table, proper relax, पाँच दस मिनट का रिलैक्सेशन भी लेना है, खाना जो है हेल्दी डाइट लेनी है, ठीक है, बीच बीच में गैप लेना है, लेकिन गैप ज़्यादा बड़ा ना हो जाए, और प्रेशर फ्री रहना है, ठीक है। तो best of luck for your exam, और फिर नई वीडियो लेके आएंगे तो उसमें आपके लिए और कुछ motivation लेके आएंगे। तो thank you, have a nice day.